हेलो फ्रेंड्स, तो चले आज बनाएंगे Gobhi Musallam. गोभी मसालेदार, बहुत ही टेस्टी, अमेजिंग टेस्ट, फटाफट बनाते हैं।
तो फूल गोभी एक ले लेना है और इसको पीछे इस तरह से काट लेना है। तो यहाँ पे हमने नॉर्मल पानी लिया, उसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक और थोड़ा सा हल्दी। इसमें क्या होगा, कलर बहुत अच्छा रहेगा। तो इसमें पहले हम इस तरह से डालते हैं और इसको बस गर्म कर लेना है। कर लेंगे बॉयल इसको पाँच मिनट ढक के। तब तक हम टमाटर को पीस लेते हैं। यहाँ पे हमने तीन टमाटर लिया हो और इसको पीसने के लिए मिक्सिंग जार में छोटे छोटे काट के डाल दीजिए। तो सारे टमाटर को हम काट के इसमें डाल देंगे। और यहाँ पे हमने तीन पीस हरा मिर्ची ले रहा हूँ। आप जिस तरह से तीखा पसंद करते हो उस तरह से आप मिर्ची डालिए, कम या ज़्यादा। और यहाँ पे एक इंच करीब अदरक बारीक काट के इसको डाल दिए और इसको भी ग्राइंड कर लेंगे, अच्छे से पीस लेंगे। तो देखिए बहुत अच्छे से पीस चुका है ये। तो यहाँ पे देखिए गोभी को हम एक बार पलटी कर लेते हैं। लगभग पाँच मिनट बाद में हम इसको निकाला हो और पाँच मिनट इसको पकाएंगे। तो टोटल इसको दस मिनट में गोभी अच्छे से पक जाता है बस। तो अभी नीचे से पूरा अच्छा से पक जाएगा। तो यहाँ पे देखिए काजू पहले से हम कम से कम आधा घंटा पहले भिगा के रखे थे, इसको भी पीस लेंगे अच्छा से। थोड़ा सा पानी डाल के एकदम अच्छे से पीस लेंगे। तो देखिए बहुत अच्छा से ये पीस चुका है। यहाँ पे हमारा गोभी भी पक चुका है। तो थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं पहले से पका के नहीं। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है, कहीं भी डाल रहे तो अच्छा से अंदर जा रहा है। तो कर देंगे इसको बंद और ढक्कन लगा के ऐसे ही रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो कढ़ाई गर्म हो चुका है। तीन से चार चम्मच हम इसमें तेल डाल देंगे, कोई भी तेल आप यूज़ कर सकते हैं। आधा चम्मच जीरा और थोड़ा सा दालचीनी डाल देंगे, थोड़ा सा इलायची और थोड़ा सा लौंग।
यहाँ पर डाल देंगे दो चार दाना Blackpaper, काला मिर्ची साबुत। और यहाँ पे देखिए हम बड़े इलायची को पूरा नहीं डाल रहा हूँ, उसका खाली बीज डाल रहा हूँ। तो इसको हल्का सा थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और एकदम लो फ्लेम में रखा हुआ हमने यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी और जीरा पाउडर डाला हूँ। अगर आप चाहे तो धनिया पाउडर भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डाला हूँ, अगर तीखा पसंद करते हैं तो और भी आप तेज़ मिर्ची पाउडर डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने जो टमाटर पीस के रखा था उसको भी डाल दिया और अच्छे से मिला के इसको तब तक पकाएंगे जब तक कि ना इसका तेल छोड़ने लग जाए टमाटर। तो थोड़ा सा नमक इसमें हम डाल देते हैं, आप अपना स्वाद अनुसार नमक डाल लीजिए। तो इसको अच्छे से पकाएंगे। तो देखिए तेल छोड़ना शुरू हो चुका है बहुत अच्छे से। तो इसमें हम डाल देंगे काजू का पेस्ट। काजू का पेस्ट डाल के भी इसको अच्छे से हम पकाएंगे। और काजू का पेस्ट डालने के बाद इसको कंटिन्यू थोड़ा चलाना है, नहीं तो काजू कभी-कभी नीचे चिपक जाता है। तो अच्छे से इसको पकाना है जब तक ये भी ऑयल ना छोड़ने लगे। ये देखिए बहुत अच्छे से ऑयल छोड़ने लग चुका है। तो Grevy हमारा तैयार है। तो इसमें अभी पानी डालेंगे थोड़ा सा। हमने जो काजू पीस के रखा था उसी मिक्सी को थोड़ा सा धो के पानी डालता हूँ, थोड़ा सा और डालेंगे पानी इसमें। अब इसको थोड़ा सा अच्छे से पकाएंगे और दो मिनट करीब। तो देखिए मसाला लगभग तैयार हो चुका है, तेल निकल रहा है। तो अभी इसमें हम गोभी को डाल देंगे। ये देखिए गोभी हमारा तैयार है। बस बढ़िया से इसको डाल देंगे Grevy में। और Grevy जो है इसको चारों साइड में इस तरह से अच्छा से लगा लीजिए। बहुत ही आसान है, INGREDIENTS बहुत कम चाहिए इसमें, उपकरण जो है हमारा मसाला भी बहुत कम चाहिए, लेकिन टेस्ट इतना ज़्यादा है कि आप जब तक नहीं खाओगे यकीन नहीं कर पाओगे कि गोभी भी इतना अच्छा टेस्ट होता है।
तो अभी सीज़न चल रहा है गोभी का, ज़रूर इसको घर में ट्राई कीजिए। इसको अभी दो से तीन मिनट हम इसको इस तरह से पकाएंगे। तो देखिए तीन मिनट बाद में पूरा हमारा ग्रेवी से कितना अच्छा ऑयल निकल रहा है। इसको पलटी करके दो मिनट हम और पकाएंगे इसको। तो देखिए दोस्तों कितना अच्छा से तैयार हो चुका है। थोड़ा सा इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता। और इसको डाल देंगे हम थोड़ा सा गरम मसाला और डाल के इसको अच्छा से एक बार मिलाएंगे और बंद करके दो मिनट के लिए रख देंगे। गरम मसाला हम लास्ट में यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहे तो पहले भी यूज़ कर सकते हैं। लास्ट में डालने से क्या होता है, इसका खुशबू बहुत ही अच्छा रहता है। बस तैयार है। तो इसको दो मिनट के लिए ढक के रख देंगे, फिर इसको निकालेंगे। तो दोस्तों रेसिपी अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और रेसिपी के बारे में और भी कुछ जानकारी चाहिए तो ज़रूर कमेंट करें। और जाने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप फेसबुक में देख रहे हैं तो ज़रूर मेरे पेज को फॉलो कर दीजिए। तो देख सकते हैं दोस्तों कितना मज़ेदार बना है और ग्रेवी भी आप देख सकते हैं एकदम मुलायम मक्खन के जैसा है। तो ग्रेवी अगर आपको और पतला चाहिए तो थोड़ा सा और पहले निकाल लीजिएगा। तो तैयार है हमारा Gobhi Musallam, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लजीज। इसको आप रोटी के साथ, पराठा के साथ, चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। फिर मिलते हैं अगला कोई रेसिपी लेके। Thank you.